हमाई स्कूल के श्टाप में है 40 teacher हमने यहां बुलाया केवल 4 लोगों को का है? बता सकता कोई अब आपई बुलाए हो तो आपई जानो हम लोग का का पता नहीं पता तो चुप़े बैठो अरे पगला हुगा बिल्गूल सामने प्रिंस्पल बैठा है चिला रहा है कोई फरके नहीं है हस रहे और तुम हमाई सामने यार बोला ही ना करो तुम्हाई मुझसे आती बदबू हाँ बड़ी तेज रुमाल लगा के बैठा को रो बता दिया हाँ तो हम कही रहते हमने यहां तुम लोगों को क्यो बुलाया है तो सुनो हमने यहां इसलिए बुलाया है सर जी हाँ एक बात पुँचनी है बोलो आपने हम लोग को यहां बुलाया कहे के लिए बता रहा है बता रहा है का है मारे जारो बैठो बच्चों की लगातार सिकायते हैं आ रही आप लोग के खिलाप इसलिए बुलाया है अच्छा अच्छा नहीं एक सिकायत यह कि टीचर क्लास में आते हैं सोते हैं अरे राम राम यहां आपकी बात की जा रही मिसरा जी क्या बक रहा है सर बक नहीं मेरा मतलब क्या कही रहा है सर नहीं नहीं बक हैं बक और नहीं सर हम जगते तो हैं क्लास में नहीं बिल्कुल जगते हैं जगते तो हैं यह हैं लेकिन जब घंटी बचती तब जगते ह गंटी बजेगी तो दूसरी क्लास में जाएंगे वहां फिर सोएंगे अरे नहीं सर क्या नहीं यहीं सच है सही कही रहे हमारा पीरियट जो है इनके पीरियट के बाद आता है तो कभी कभी हमको भी जगाना पड़ता यह सोई रहीते घंटी बज गईके जाओ अब दूसरा पीरियड में डूसरी क्लास में सों जाके यहां से तो फिरांगाते अंगाते उच्छ नहीं सचनने लगे तो टीना बगी रगा था अंच है सारी नींद निकल गई होगी फिर तो हेर्स कहा है हेर्स कहा है हेर्स यह आइस कहा है यह टीत कहा है यह सब गलत बता आ रहा है आप इंगलिस के टीचर आपको इंगलिस नहीं आती बोडी पार्ट तक नहीं आते आपको आता क्या है आपको हसना और तुम पता चला है तुम केवल आगे वाली सीट के बच्चों पढ़ाते हो नहीं तो सर अच्छा तो हम जूर बोल ला है मतलब यार हमको यह नहीं समझ में आता है कि सिर्फ आगे वाले बच्चों को पढ़ाने क्या मतलब मतलब बच्चे सिकायत कर रहे हैं पीछे वाले बच्चों से कोई मतलब नहीं सिर्फ आगे वाले बच्चों को पढ़ाते हैं और चले जाते हैं अरे इनकी हाइट कम है ना तो तो यह पीछे वाले बच्चों को दिखाय नहीं पढ़ते हैं आगे ही आगे पढ़ाते हैं और चले जाते हैं अरे यार कितनी हाइट छोटी खड़े हो जब देखें कितनी है छोटी खड़े है तो है तुम खड़े हो मतलब तुम तब से खड़े हो हाँ जब बैठते हैं तो खोपड़ी में लड़ती है देखो ऐसा है तुम सीट पे खड़े होके कुरसी पे खड़े होके टेबल पे खड़े होके पढ़ाओ लेकिन सब लेरों के नीचे दूछ बंध वाली जिये। तो इससे कहोगा आपकी हाइट फुरी वर्द है। क्या बेवकोफियत बता रहें। नहीं यह क्या बेवकोफियत बता रहें। मतलब कोई आदमी अगर बांस बांदेगा तो ख़ड़ा हो पाएगा। डिस बैलेंस होके खुपढ़िया नहीं फुरवा लेगा अजीब बेवकूफी वाली बाते कर रहें बेवकूफ हैं क्या कुछ ज़्याद़ ही बोल रहें आप नहीं तो बेवकूफ को बेवकूफ नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे सग्यान नहीं नहीं कुछ ज्याद़ ही बोल है क्या कर लेंगे बहुत कुछ कर लेंगे नहीं क्या कर लेंगे बहुत कुछ कर लेंगे नहीं क्या कर लेंगे बहुत कुछ कर लेंगे करके दिखाईए मैदान में आईए यहीं बताईए बैट जाईए बैट जाईए नहीं तो मैदान मे दोनों को भेद देंगे कुष्टी लड ले ना महाँ पे जाके तिरे एक दूसरे खोपड़ी फोर के आना हमाई पास मैं तो आप इनको समझाईए ना इनको क्या समझादे हम में डडाका तो तुम हो आपको इसलिए गुलाया गया था कल किसी के गारजयन आये थे सही सलामात आये थे लंगडाते हुए गये हैं हमें पता चला मार पीठ हुई आप दोनों में मतलब हद हो गई यह आलक चल लए हमारे स्कूल की तुम चारों मकारों को नौकरी से निकाला जाएगा बताय दे रहे हर कोतों में अगर सुधार नहीं ह तो करो रहे हैं तो नौकरी से निकाले जाओगा इक मागना सडकते एह रवर है यह रवर है, यहां किसी के पास रवर है रवर और का क्या करना है तुम को बिगाळनार है क्या बिगारना चलोग जिंदगीत पहले बिगाचुके हो तुम अब क्या बिगाबनारे अर priorities कोई द थूख, थूख, पागल हो क्या बिल्कुल, थूख से बिगारा दता है, जी, तो उसमें दिक्कत क्या है, कोई दिक्कत नहीं, पागल हो बिल्कुल, तो हमने तो आपके रजिस्टर में भी थूख से बिगारा है, एह, कहां, कब, आपके रजिस्टर में लिखा तक प्रिंसिप का लिखा थोख से बिगारने में दिक्कत क्या है इतना गिनपण मेरे नाब के दीचे मेरे रिजिस्टर में हमेशा दी बिगारते आ रहो तुम इतने दिक्कत की क्या परो तुम आप इतना परेसान काय हो रहा है पूरी दुनिया बिगारती थोख से पूरी दुनिया थोख से प्लोक से लर्जी है चलो अगली बार नहीं पिखाड़ेंगे कि सर्जी अगली बार नहीं पिखाड़ेंगे सर्जी सर्जी आख्रे तो फुली है तर्जी कि अढुड़ेंगे कि कि वपको फुली